इंडोनेशिया में तबाहकुन सुनामी ने हजारों लोगों को बेघर कर दिया है सैकडू घर तबाहो चुके हैं बेघर अफराद आरजी कैंप में रहने पर मजबूर हैं इन में छोटे छोटे वच्चे भी शामिल है सुनामी की वच्चे से इंडोनेशिया के मगरिबी जावा का साहिली इलाका सबसे ज्यादा तबाही का शिकार हुआ है बाजर है कि रिस्क्यू और बचाव का काम अभी भी जारी है लोग अभी भी अपने लापता रिष्टेदारों को तलाश कर रहे हैं अमरीका की रियासत टेकसास में फाइरिंग में तीन लोगों की मौत हो गई पोलिस के मताबिक एक शखस ने बहस के दरान गोली चलाई जिसमें उसकी बीवी और साली की मौत हो गई बाद में गोली चलाने वाले शखस को भी मुर्दा पाया गया पोलिस का कहना है कि तीन बच्चे खिड़की से बाहर निकले और वो महफूस है पोलिस मानती है कि उसने बीवी और साली को गोली मारने के बाद खुदकुशी कर ली तरकी और इसराइल के बीच कशीदगी पर तीचा रही है इसे कबल इसराइली वजिराजम बन्यमिन नितिन्याहू ने उर्दगान को ताना शाह करार दिया था और कहा था कि तुर्की की फौज कुर्द गाउ में मासुम बच्चों और ओरतों को जिभा कर रहे है हलांकि अभी यवाजय नहीं हुआ है कि हालिया कशीदगी की वजह क्या है मजुम्लार न सेसिदिर सें जालिम्लेरिन सेसिसिन ऌर से टRE खर थे कि व्र यषियो तुम्लेर करूर झाल